हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आर चाइनल ट्रेंडिंग प्रदेश, आज एक केज मार्च है और आज के जार्खन से रिलेटेड जितने भी इन्पॉर्टेंट करेंट अफिर्स बन सकते हैं उन सभी को आज की इस वीडियो लिक्चर में हम लोगों डिसकस करने वाले हैं कल के वीडियो लिक्चर में हम लोगों ने जार्खन में इन्पॉर्टेंट पोस्ट यानि इनपॉर्टेंट अपॉइंट्धमेंट्स टॉप 30 जो जितने बन सकते थें उन्स उप हम लोगों ने डिसकस किया हैं अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप प्लीज उसे देखें, प्लेलिस्ट में वो अवेलेबल हैं, यह काफ़े इंपॉर्टेंट है आपके अपके अपक्मिंग एकसाम पॉइंट आप व्यू से, और कमिंग वीडियो लेक्चर्स में हम लोग इंडे मार्च के अंथ होते तक आपको कम्प्लीट करेंट आफियर्स का रिविजन आपका पूरा हो जाएगा, चलिए, आज के लिए आपका पहला कोशन है, जहारखन के कितने जीलो में नर्सिंग स्कूल खोला जाएगा, तो इसका करेक्ट आइंसर हो जाएगा, आप्सन नमबर D 24 जानी के सभी डिस्ट्रिक्ट में नर्सिंग स्कूल खोलने का प्रावधान किया जा रहा है, एक्चुली में क्या है, जब कोशन आंसर आर्च चल रहा था, उसमें प्रदीप जादो जी ने सरकार से कोशन किया था, उसी के रिस्पॉंस में बर्ना गुपता जी ने इसका आंसर दिया कि सभी 24 जिलो में इसके स्थापना की जाएगी, अभी प्रॉब्लम क्या है, जो भी हमारे संथाल परगना डिस्ट्रिक्ट में संथाल परगना डिविजन में जितने भी डिस्ट्रिक्ट है, जिसमें आपके साहिब गंज हो गया, इन सभी में अभी भी सरकारी स स्कूल हो गया या सरकारी अस्पतार अच्छे लेबल के अभी लेबल नहीं है, इसलिए उन्हें प्राइबेट स्कूल में अड्मिशन्स लेना परता है, और आपके संथाल परगना डिविजन है, वो इतना रीच भी नहीं है, वहाँ पर काफी गरीबी है, इस कारण से गव पर रिचनेस की कमी है, गरीबी जादा है, उन सभी में पहले चरण में नर्सिंग स्कूल के स्थापना की जाएगी, ताकि गरीब जन भी इसमें पढ़ाई कर सकें, उल्लेखिर जिलों के अलावा, अन सभी जिलों में वित वर्स 2021 में नर्सिंग स्कूल खोले जाएगे, चल जोजहरेगी, यह आपका शुर्वात होगा उरिचा के झार्शुगुडा से, फिर यह एंटर करेगा, आपका धनबाद, धनबाद होते हुए यह चलाएगा, उसे पहले आएगा राची, फिर बोकारो, फिर यह आपका ग्रीडी होते हुए, कोडरमा होते हुए यह गया मु कुछ पॉइंट से जिन्हें देख लिजे इंडियन रेलवे द्वारा 20 मई से 30 मई तक भारत दर्शन स्पेशल ट्रेन चलाया जाएगा। पारस नाथ जो कि आपका ग्रेडी में हो गया पारस नाथ साब को सबसे पहले याद आना चाहिए पारस नाथ की उंचाई कितनी है तेरा सो पैसेज मीटर फिट में भी आप याद रखे या एक चीज आपको जब आप वाटर फॉल्स पर रहे होंगा या बहुत सारा चीज है ना पढ़ने के लिए तो फीट या मीटर दोनों में तो याद नहीं रख सकता आपके काम करें या तो फीट में याद रखे या तो मीटर में याद रखे और कंवर्शन याद कर लीजे क्योंकि एक्जाम में कुछ भी पूछ सकता है चलिए और उसके बाद को डर्मा उसके गया मुगल सराय होते हुए आगे पढ़ेगी जो भी डेस्टिनेशन है इसका ये इसका उद्देश क्यों है आखिर यसे क्यों चलाया जा रहा है इसे समझे कोरोना महमारी के बाद समाज के लोगों के बीच नकरात्मक्ता यानि नेगिटिविटी को कम करने के उद्देश स से रेलवे द्वारा इस तरह का स्पेशल च्रेंज चलाने का प्रियास किया जा रहा है थार्ड कोश्यन है जार्खन के किस इंडेस्ट्री ने अपना लोगो और सूक वाक्य यानि स्लोगन का नाम अपना यूरिया सूना उगले रखा है तो इसका करेक्ट आइंसर हो अब याइटी सिंद्री का अपने बहुत बार देखा होगा ओप्शिन्स में तो यह सिंद्री वहीं पर है धनबाद का जो धनबाद और बेंगॉल का बॉर्डर पर है दामोदर नदी यह धनबाद हो गया यह आपका हो गया बंगार और बीट से गुजरती है आपकी किस किया गया है हर्ड चलिए कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट से जिन्हें देख लिजे हिंदुस्तान उर्वरक एवं रसायन लिमिटेड हर्ड ने अपने लोगों और सुक वाकि का नाम अपना यूरिया सोना उगले रखा है फर्टिलाजर कॉर्पोरेशन आफ इंडिया की जगह पर सिंद्री में स्थापित हिंदुस्तान उर्वरक एवं रसायन लिमिटेड प्लांट की स्थापना की गई है सिंद्री के साथ गोरकपूर और बरॉनी प्लांट में भी इसकी साखा का स्थापना की गई है यानि सिर्फ सिंद्री अकेला नहीं है सिंद्री एक हो सबसे इंपर्टन बात यह है कि सबसे पहले जो प्रोडक्षन शुरू हो रहा है वह सिंद्री प्लांट जो है आपका वहां पर शुरू किया जा रहा है नुवंबर महने से सिंद्री एकाई से अपनी यूर्या सोना उगले की आपूर्ती जारखन बिहार सहित पूरे देश में सुरू हो जाएगी यह जानकारी केंद्र उर्वरा केवं रसायन मंत्री डीवी सदानत गौरा के द्वारा उपलत कराई गई है एक अभी समिट हुआ था जिसमें केमिकल एंड फर्टिलाइजर से जितने भी इंडस्ट्री रिलेटेड हैं उन सभी के एक मीटिंग बुलाए गई थी कि किस तरह इसमें हम लोग इंप्रूब्मेंट कर सकते हैं कोरोना काल के चलते जो है आपका बहुत इंडस्ट्रियल यूनिट्स को नुकसान हुआ है उसी के लिए एक पॉसिबल सॉलूशन निकालने की कोसिस की जा रही है उसी में यह जो डिसीजन है यह सब निकल के बाहर आया है तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कुछ इंपोर्टन पॉइंट से जिन्हें देख लिजे देली पब्लिक स्कूल राची के सिक्षी का किरती किरन को इंडिया आइकोनिक एजुकेशन आवार्ट से नवाजा गया है मैंने अवार्ट के बारे में पहले भी बताया था आपको जब कभी आप अवार्ट को याद रखें तो उसमें सिर्फ आपको अवार्ट का नाम नहीं याद रखना है अवार्ट किन्हें दिया गया है अवार्ट का नाम और किस दिन को दिया गया और किस संस्था के द्वारा दिया गया है और लास्ट में क्यों दिया गया है ये चार पॉइंट्स को याद रखेगा तो आप अवार्ड को रिलेट कर पाएंगे नहीं तो इस तरह का जो अवार्ड होता है न खास करकि जार्खन का बोल रहा हूं वहाँ पर काफी कंफ्यूशन हो जाएगा क्यों कि मैं भी जब अभी कंपाइल कर रहा हूं सभी को तो ये टोटल आपको 35 प्लस अवार्ड हो चुका है अभी तक तो इस तरह से चार पैक्ट्स आपको याद रखना तभी आप एक्सामिनेशन में कंफ्यूज नहीं होंगे और सही आंसर टिक कर पाएंगे सेकेंड है ड्रीम कैचर्स ने देश पहर के सिक्षा के छेत्र में विशेश योगदान करने वाले सौ सिक्षक शिक्षिकाओं और प्रध्याइपको को चेहन किया है जिन्हें वर्च्वल कारिक्रम में समानित किया गया है यानि यह अबाट पाने वाली यह अकेल क्या है अल्ली चाइल्ड हुड एजुकेशन चलिए फिफ्ट कोशन है यह काफि इंपोर्टेंट कोशन है राष्ट्र सब जूनियर महिला होकी चैंपियंशिप 2020 में कीस जिले की टीम विजेता रही है आपको पता ही होगा सिम्डेगा में यह मैच चल रहा था यह काफी रो उसमें हर्याना ने बाजी मार लिया तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अप्स नंबर भी हर्याना की टीम फर्स्ट रही है मतलब बीनर रही है रनर अरप चारखन की टीम रही है और ठाड रही है उतर प्रदेश उतर प्रदेश ने उडिशा को हरा कर ब्रॉंज जीता है चलिए कुछ पॉइंट से जिन्हें देख लिजे यह उस सरीमेनी की आखरी फोटो है मतलब सरीमेनी की पात की फोटो है सब अपने मिडल के साथ में सिम्डेगा के एस्ट्रो टफ स्टेडियम में आयो जीत राष्ट्रे सब जूनियर महिला होकी चैंपियंशिप 2020 के फाइन से इसका आयोजन किया जाएगा सेम ग्राउंड पर किया जाएगा सेम डिस्ट्रिक्ट में किया जाएगा ओडिसा को हरा कर उत्तर प्रदेश ने तीसरा स्थान हासिल किया है अब देखे कुछ पास्ट में जो है न वो किस-किस टीम ने इस प्रतियोगिता को जीता उससे नहीं है कि जार्खन की टीम विजेता बनी है जार्खन इससे पहले भी एक बार विजेता इस टूर्नामेंट में बन चुकी है ठीक चलिए यानि आप अब अगर समप करने कोसिस करेंगे तो यह प्रतियोगिता जो है इसमें सिर्पियन दो टीमों का दबदबा रहा है कौन स नमबर भी राची उनिवरसिटी के दोरा यह स्टेप लिया जा रहा है क्योंकि देखिए किसी भी भासा को अगर हम लोग आगे ले जाना चाहते है तो उसकी लिपी के पारे में जानना बहुत जरूरी होता है और जब तक हम लोग उसकी लिपी पर काम नहीं करेंगे तब त गोष्णा की है यह गोष्णा जो है अभी वरतमान में राची उनिवरसिटी के कुलपती डॉक्टर कामिनी कुमार के द्वारा की गई है सेवन्त कोश्चन है यह इंपोटेंट है यह जीएस पॉइंट ऑफ यूस से इंपोटेंट है चूंकि डेट कुलाइड कर रहा था अ इसके क्या-क्या इफेक्ट से सभी को आपको याद करना है क्योंकि जीएस में इससे कोश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप 19 से 20 मार्च 1940 को रामगर में कॉंग्रेस के 53 राष्ट्रे अधिवेशन का आयोजन किया गया है इसी को लेकर 20 मार्च को राची में इसमरीती अधि बोला था कि इस तरह का इनिसियेटीव लिये जाने की घोशना की गई है लेकिन 19 मार्च को इसे प्रेजेंट में अप्लाई भी कर दिया गया है तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें क्या खास बात है इसमें सिर्फ और सिर्फ महिलाएं ही सफर कर पाएंगे इसमें कोई पुरुष नहीं होगा अभी वरतमान में कितना है सिर्फ दो पिंक सिटी बसों का संचालेंग किया जा रहा है अगर यह सक्सेस्पूल रहता है तो इसे और भी बढ़ाया यह बस यह महिलाओं के लिए इसमें सिर्फ और सिर्फ महिलाएं ही सफर कर पाएंगी इन पर जो कंड़क्टर है या ड्राइबर है वो भी महिलाएं होंगी चलिए कुछ कोशन को देख लेते हैं मलेरिया के मरीजों के घरती संख्या के डिष्टी कोन से जारखंड का पूरे मेar क्मॉट कौन से और स्ञुट के द्वारा दिया गया है कौन से और हजय जारी किया निक्राने जयाने इसके मताबिक BE जारखंड मलेरिया निप्ताने से के तीन निराजियों में पहले में कौन सा है मेघाल है दूसरे मैं और प्रेश नहीं है यह decremental comparison का data है अब देख लिजे कितना प्रतिसाथ है जारखन में malaria के मामलों में total 64.83 percentage की कमी आई है पिछले साल था 31,478 और इस साल कितना आया है 11,071 चलिए काफी अच्छी इनिस्याटिव है रिपोर्ट से याद आया अभी आपका world happiness index आया है उसमें बताईए आपक आपको पता है तो आप इसे comment करें आपका revision हो जाएगा और जरूर से जरूर कमेंट करें चलिए आज के लिए आपका quiz question है जारखन में eco retreat festival की शुरुवाद किस जगह से की जाएगी एक्छली में इससे फरवरी से ही शुरू किया जाना था लेकिन फरवरी से तो हुआ नहीं लेकिन question है frame कर दिया गया है आप इसे answer करने की कोशिश करें देखिए actually में ये तीनों जगह में इसको लागू किया जाना है लेकिन शुरुवाद जब भी की जाएगी एक ही स्थान से की जाएगी इसके उपर tourism का जो policy बन रहा है ना new tourism policy 2021 जो बन रहा है एक अप्रेल से जिस इसको दुबारा गलती नहीं करेंगे अभी करेंगे तो चलेगा फ्यूचर में करेंगे तो दिकत हो सकता है ठेक है चलिए मिलते हैं जहार्थेंड के अगले वीडियो लेक्च्टर के साथ ठैक्स पूर वाचिंग इस वीडियो